So Hello Friends, Welcome to my channel Technical Aashu Friends, इस वीडियो में आलज हम बात करने वाले हैं Instagram की कुछ amazing tricks के बारे में जिन tricks को आप अपनी Instagram ID पर use करके अपनी ID पर काफी grow कर सकते हैं और stand out कर सकते हैं इससे आपकी ID काफी different लगेगी चलिए Friends, आज हम आपको काफी सरी tricks बताने वाले हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें Friends, फर्स ट्रिक आपके लिए यह है कि आप अगर किसी other Instagram user की story को view करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि उससे पता भी नहीं चले और हम उसकी story को view कर ले लिए फ्रेंट्स आज आज आपको यह बताने वाले है आपको अपने mobile data ओन करके आपने यहाँ पर Instagram open कर लेना है और Friends, आपको यहाँ पर एक बार refresh कर देना है Friends, अब आपको उस username को open करना है जिस username को आपकी story download करनी है आपको अपने home वाले बेटर पर प्रेस कर देना है और अपना mobile data off कर लेना है आपको recent tips से उस Instagram को open करना है और आपको वो story view करनी है अब देखे Friends, आपको simply अपना home वाले बेटर पर प्रेस कर देना है और उसको recent tips से हटा देना है आप उसे पता भी नहीं चे रहा कि आपने उसकी story view करी है देखे Friends, आपको हम life proof दिखाते है तो Friends, अब मैं आपको second tricks के वारे बताने वाला हूँ अगर आप अपने Instagram story पर text लिखते हैं और आप उसमें 3D shadow वाला effect लगाना चाहते हैं Friends, आपको यहाँ पर इसको थोड़ा black color में कर लेना है तो देखे Friends, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इसली मैंने यहाँ पर अपने नाम पर black shadow effect लगा दिया है Friends, आप इस effect को किसी भी color में बना सकते हैं So Friends, अब मैं आपको last tricks के वारे बताता हूँ अगर आपकी Instagram profile पर कोई भी बंदा गलत comments करता है तो आप उनस comments को कैसे रोक लगा सकते हैं आपकी वो आपकी profile पर कोई भी गलत comments ना कर पाए चलिए Friends, मैं आपको बताता हूँ कि आप उन comments पर कैसे रोक लगा सकते हैं देखे Friends, मैंने यहाँ पर अपना Instagram की profile ओपन कर लिए अब आपको सबसे उपर 3 lines पर क्लिक करना है और यहाँ पर setting के option पर क्लिक करना है तो आपको थोले स्क्रोल डाउन करना है आपको यहाँ पर privacy का option मिलेगा आपको simplest privacy के option पर क्लिक कर देना है तो Friends, आपको यहाँ पर सबसे first number पर comment का option मिलता है आपको सिंपलिस कमेंट को ऑप्शन पर किलिक करना है वह देखे फ्रेंट्स यहाँ पर सेकंड नमबर पर ब्लोग कमेंट्स फ्रॉम आपको सिंपलिस कर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको उस ID को सर्च कर लिना है जिस ID को आप comments ओफ करना चाहते है Friends, यहाँ पर देखे, side में ब्लोक को option आता है इससे आप उस बंदे की comments को ओफ कर सकते है अब यहाँ पर अन ब्लोक कर दिया है So friends, अवर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब परें क्योंकि यह सारे जानकरी हम आपको देते रहते हैं So please subscribe my channel